हेलो गुड मॉर्निंग ऑल, आप सब लोगों का स्वागत है civilstap himachal पे। तो आज हम लोग देखेंगे कि ट्वेंटियथ ऑफ अप्रैल को डिफरेंट डिफरेंट न्यूज़पेपर्स में हम लोगों को कौन-कौन सी highlights देखने को मिली और किस तरह से वो हमारे एग्जाम पर्सपेक्टिव से इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ईरान और इसराइल के कन्फ्लिक्ट की। जब से इस महीने की शुरुआत हुई है तब से इसराइल और ईरान के जो रिलेशंस हैं वो काफ़ी ख़राब हुए हैं। हालांकि इन दोनों के रिलेशंस पहले से ही काफ़ी अच्छे नहीं थे, लेकिन जब से अप्रैल माह की शुरुआत हुई तो सबसे पहले इसराइल के द्वारा डमेस्कस में जो ईरान के कुछ ऑफिशियल्स थे उनको मारा गया और उसके बाद तेरह तारीख को ईरान के द्वारा जो है वो इसराइल के ऊपर अटैक किया गया। अब इसराइल की तरफ से जो है वो फिर से ईरान के ऊपर जो है वो मिसाइल्स दागी गई हैं। तो उसी से संबंधित ये स्पेसिफिक न्यूज़ है। तो देखिए, वैसे ये न्यूज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए। नॉर्मली जब भी हम लोग कोई न्यूज़ फर्स्ट पेज के ऊपर देखते हैं या इंपॉर्टेंट highlights में देखते हैं तो उसी के ऊपर हम लोगों को अलग-अलग एडिटोरियल्स, आर्टिकल्स जो हैं वो देखने को मिलते हैं। तो सबसे पहले इस न्यूज़ की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे एक इन्फॉर्मेशन आपको पता होनी चाहिए कि दोनों के बीच में क्या-क्या चल रहा है। आज के दिन ही एक आर्टिकल पब्लिश हुआ है जहाँ पे बेसिकली ईरान और इसराइल के जो रिलेशंस हैं उनको थोड़े एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव से जो है वो लिखा गया है। तो उस आर्टिकल के ऊपर भी हम लोग थोड़ी देर में आएंगे, लेकिन सबसे पहले आपको यहाँ पे, अ, एक जनरल आइडिया होना चाहिए स्पेसिफिक न्यूज़ का, और उसके साथ साथ जिस जगह के ऊपर अटैक हुआ है, ठीक है, उस जगह का नाम है इस्फहान। और इस्फहान की अगर हम लोग बात करेंगे तो ये ईरान की काफ़ी पुरानी, अ, सिटी है और स्पेसिफिक टाइम पे ईरान का जो न्यूक्लियर पावर स्टेशन है वो हम लोगों को इसी जगह के ऊपर देखने को मिलते हैं। तो ये जगह, लोकेशन, प्लेसेस इन न्यूज़ हमारे लिए ऑटोमेटिकली जो है वो इंपॉर्टेंट होगी, ऑटोमेटिकली जो है वो रेलेवेंट होगी। क्लियर। तो यहाँ पे आपको इस्फहान के बारे में पता होना चाहिए। उसके साथ साथ जो वो कुछ ड्रोन्स जो हैं तबरीज़ नाम की जगह जो कि ईरान के अंदर ही है वहाँ पे भी गिराए गए हैं। तो एक बेसिक सी जानकारी इन दो जगहों के ऊपर। तो प्लेसेस इन न्यूज़ काफ़ी बार एग्जाम के अंदर हमें देखने को मिलता है, तो वहाँ से आप लोग इसको पिक कर सकते हो। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ जो है ये बेसिकली इंडियन इकोनॉमी से रिलेटेड है, जहाँ पे disinflation gains achieved over two years have to be preserved. तो देखिए, जब भी हम लोग इन्फ्लेशन की बात करते हैं तो इन्फ्लेशन से रिलेटेड अलग-अलग शब्दावली, अलग-अलग वर्ड्स जो वो यूज़ होते हैं। जैसे एक डिसइन्फ्लेशन है, एक वर्ड यूज़ होता है that is your deflation. Clear. तो जब हम लोग डिफ्लेशन और डिसइन्फ्लेशन की बात करते हैं तो डिसइन्फ्लेशन का मतलब है जहां पे आपको इन्फ्लेशन में रिडक्शन देखने को मिलती है, लेकिन वो रिडक्शन जो है वो पॉजिटिव में रहती है। डिफ्लेशन का मतलब है जहां पे इन्फ्लेशन ज़ीरो से कम हो जाती है, यानी कि आपको महंगाई जो वो माइनस में देखने को मिलती है। तो डिफ्लेशन जो वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव चीज़ नहीं रहती है, क्योंकि इसका इंपैक्ट जो वो हमें ग्रोथ के ऊपर भी देखने को मिलता है। लेकिन कभी-कभी जब किसी देश के अंदर इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा हो जाती है तो वहाँ पे इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना भी जो गवर्नमेंट्स उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, और वहाँ पे वो मेन काम करते हैं डिसइन्फ्लेशन के ऊपर। तो पिछले दो सालों में, अ, अभी आरबीआई की एमपीसी की जो कमेटी है उसके द्वारा जो basically repo rate, reverse repo इनको डिसाइड करती है, तो उसी के ही द्वारा जो रेपो रेट है उसमें तो कोई परिवर्तन, कोई चेंज नहीं किया गया, लेकिन साथ में कॉशन किया गया कि जो डिसइन्फ्लेशन जो उन्होंने दो साल से मेंटेन की हुई, यानी कि दो साल से जो महंगाई है उसको कंट्रोल किया गया है, अब चांसेस ये हैं कि फूड इन्फ्लेशन जो है वो इंक्रीज़ हो सकती है। अब फूड इन्फ्लेशन के मल्टीपल रीजंस हैं, जैसे स्पेसिफिक टाइम पे हम लोग देख रहे हैं कि जो क्लाइमेट चेंज का इम्पैक्ट है वो भी हम लोगों को हमारा जो फूड है उसके ऊपर, क्रॉप्स हैं उनके ऊपर देखने को मिल रहा है। उसके साथ साथ ग्लोबल जो सप्लाई चेन है वो भी बहुत बुरी तरह से डिसरप्ट हुई है। तो बेसिकली कॉशन जो है वो एमपीसी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा जो है वो जब उनकी मीटिंग हुई तो उसमें रेज किया गया और इसके बारे में जब हम लोगों को बेसिक जानकारी होनी चाहिए तो यहाँ पे थोड़ा सा जो इन्फ्लेशन का स्टेटस है हमारे देश के अंदर वो आप लोगों को इस आर्टिकल से जो है वो देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जब बात करेंगे हम लोग 2024-25 की, तो यहाँ पे जो हमारी इन्फ्लेशन है वो 4.5% है, 2023-24 में 5.4% थी, 2022-23 में 6.7% है। तो हम लोग क्या देख रहे हैं, हम लोगों को इन्फ्लेशन में कमी देखने को मिल रही है, दैट इज़ डिसइन्फ्लेशन। क्लियर। तो कोशिश यही है कि जो चार परसेंट है उस तक, उस टारगेट को जो है वो अचीव किया जाए, जो कि एमपीसी का टारगेट भी है। तो ये बेसिक जानकारी जो आप लोग यहाँ पे देखोगे और साथ में यहाँ पे ये भी मेंशन किया गया कि किस तरह से फूड इन्फ्लेशन इंक्रीज होने की जो पॉसिबिलिटीज़ और कारण है वो क्या-क्या हो सकते हैं। तो एक जनरल जानकारी जो आप लोगों के पास होनी चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो बेसिकली अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है, जहाँ पे आईपीएस ऑफिसर नलिन प्रभात जो हैं इनको एनएसजी यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड का चीफ डायरेक्टर जनरल जो है वो अपॉइंट किया गया है। तो अगर हम लोग बात करेंगे एनएसजी की, तो एनएसजी की जो फॉर्मेशन है 1984 में जब गोल्डन टेम्पल के ऊपर अटैक हुआ था, उसके बाद इस तरह की स्थितियों को ज़्यादा बेटर तरीके से हैंडल करने के लिए एनएसजी की फॉर्मेशन हुई थी 1984 में। तो थोड़ा सी जानकारी जो आप लोगों को एनएसजी से रिलेटेड होनी चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ तो यानी ये हमारा पर्सन इन न्यूज़ या इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है, और हम लोग देखते हैं कि हमारे प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में हम लोगों को अपॉइंटमेंट से रिलेटेड न्यूज़ जो है वो देखने को मिलती हैं। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करते हैं। What Mariam spoke about पंजाबियत कल्चर, बहुत ज़्यादा रेलेवेंट जो नहीं है ये। बेसिकली जो पाकिस्तान का पंजाब और इंडिया का पंजाब है उसके बीच के जो कल्चरल कनेक्शंस हैं उनको यहाँ पे हाईलाइट किया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ जो वो शिंकुला टनल के ऊपर है। तो अगर आप लोग पिछले साल का प्रीलिम्स एग्जामिनेशन अगर आपने देखा होगा तो वहाँ पे शिंकुला टनल के ऊपर जो हम लोगों को सवाल देखने को मिला था कि शिंकुला टनल जो है वो कहाँ पे है। तो अगर हम लोग शिंकुला की इन जनरल बात करेंगे तो शिंकुला जो है वो आप लोगों को लाहौल और जो लद्दाख है उसको कनेक्ट करता हुआ देखने को मिलता है। तो इसी कनेक्शन के लिए जो वो एक स्पेसिफिक टनल जो है वो दो हज़ार छः सात में प्रपोज की गई थी और उस टनल की जो टोटल लेंथ है वो कितनी थी, कितनी है, 4.1 किलोमीटर। क्लियर। तो ये टनल जो अब आप लोगों को हिमाचल और जो जम्मू जम, जम्मू कश्मीर तो नहीं, अब जो लद्दाख यूनियन टेरिटरी है उसको एक दूसरे के साथ जो वो जोड़ती हुई देखने को मिलती है। तो वैसे तो एक पॉलिटिकल न्यूज़ है, लेकिन आप लोगों को यहाँ पे शिंकुला टनल कितना उसका टोटल जो है वो डिस्टेंस है, कौन सा एक्ट जो है जिसके अंतर्गत, क्योंकि बेसिकली जब भी आप लोगों को इस तरह की जगहों के ऊपर फॉरेस्ट एरियाज़ में किसी तरह के टनल जो है वो डेवलप करनी होती है तो वहाँ पर सेंटर से परमिशन लेनी पड़ती है under forest conservation act. Clear. तो उसी में ही जब सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा जब इसको क्लियरेंस दी गई उसके बाद लाहौल और लद्दाख को कनेक्ट करने के लिए जो शिंकुला टनल है इसका निर्माण किया गया। क्लियर। चलिए, तो बेसिकली ये हिमाचल के अंदर भी है और लद्दाख के भी अंदर है, लेकिन जो आंसर था वो बेसिकली आपका Himachal Pradesh था। तो ये देखिए पूरे का पूरा जो है वो यहाँ पे ये टनल है जहाँ पे मनाली से होता होता, दरचा से होता होता, पदौन, निम्मू और लेह जो है वो आप लोगों को कनेक्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। 2025 तक संभावना है कि ये कंप्लीट हो जाएगी और ये टनल जो है वो ऑल वेदर कनेक्टिविटी दे देगी मंडी से लेके लेह तक। क्लियर? चलिए नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम मूव करते हैं। नेक्स्ट न्यूज़, जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया कि जो इस टाइम पे ईरान और ईरान और इसराइल के रिलेशन हमें देखने को मिल रहे हैं, उसके ऊपर मल्टीपल आर्टिकल्स अलग अलग न्यूज़पेपर्स के अंदर ऑटोमेटिकली ही कवर होंगे। और वहीं पे ही इंडियन एक्सप्रेस के अंदर जो है वो ये आर्टिकल है at the heart of Iran Israel. तो यहाँ पे प्रॉपरली जो है वो पूरे का पूरा जो सिचुएशन है यहाँ पे बताया गया है कि किस तरह से जो ईरान है वो प्रॉक्सीज़ को उसने बिल्ड किया है, जैसे हिज़बुल्लाह को उसने बिल्ड किया है, हमास को वो सपोर्ट कर रहा था, और उसके साथ साथ आजकल हम लोग हाउदीज़ को देख रहे हैं जिन्होंने प्रॉपरली जो स्वेज़ कनाल है उसके ऊपर अपना कंट्रोल कहीं ना कहीं जो वो एस्टेब्लिश कर रहे हैं, जहाँ पे जो ट्रांसपोर्टेशन है उसके ऊपर उनका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है। तो ईरान की जो बढ़ती हुई पावर है या ईरान का जो इन्फ्लुएंस है उसका यहाँ पे जिक्र होता हुआ हम लोगों को देखने को मिल रहा है। उसके साथ साथ जो हिस्ट्री है कि किस तरह से ईरान और इराक के बीच में जब युद्ध हुआ था तो वेस्टर्न पावर्स के द्वारा इराक को सपोर्ट किया गया था, जिसके कारण बहुत सारे ईरान के अंदर जो वो लोग मरे थे, वो भी एक बहुत बड़ा रीज़न है जिसके कारण वेस्ट और जो ईरान है उसके रिलेशन जो हम लोगों को बहुत ज़्यादा अच्छे देखने को नहीं मिलते हैं। और साथ में जो इसराइल है उनकी जो थॉट प्रोसेस, उनकी जो नई गवर्नमेंट यहाँ पे बनी है जो प्रॉपरली ग्रेटर इसराइल जो है उसको एस्टेब्लिश करना चाहती है और फ़िलिस्तीन को जो है वो काइंड ऑफ ख़त्म करना चाहती है, उसका भी जिक्र यहाँ पे किया गया है। क्लियर? तो ये बेसिकली और जो फ़िलिस्तीनियंस के साथ होने वाली एट्रोसिटीज़ उनका भी जिक्र यहाँ पे हुआ है। तो तीन तरह के जो एस्पेक्ट्स है स्पेसिफिक आर्टिकल के अंदर हाईलाइट किए गए हैं। तो इन जनरल अगर आप पूरा करंट कंटेक्स्ट को समझना चाह रहे हैं कि करंटली क्यों इनके बीच में कन्फ्लिक्शन हो रही है और किस तरह से क्या क्या ईरान क्या चाहता है, इसराइल क्या चाहता है, बाकी ये यूएसए क्या चाहता है, क्लियर, और क्या होना चाहिए, इसकी जानकारी जो है वो स्पेसिफिक आर्टिकल में दी गई है। तो आप लोग जो भी इस आर्टिकल को ज़रूर एक बार पढ़ लीजिएगा, आपको बेसिक आइडिया जो है यहाँ से देखने को मिलेगा। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो परमानेंट स्टेटस से रिलेटेड है। तो अभी बेसिकली यूनाइटेड नेशन के अंदर एक रेजोल्यूशन मूव हुआ था जहाँ पे पैलेस्टीन को परमानेंट स्टेटस देने की बात की थी। पैलेस्टीन जो है वो अभी तक यूनाइटेड नेशन का परमानेंट मेंबर नहीं है, वो उसके ऑब्जर्वर के अंदर है, लेकिन परमानेंट स्टेटस की जैसे ही बात हुई तो वहाँ पे यूएसए के द्वारा जो है वो वीटो एक्सरसाइज की गई। तो यहाँ पे लिखा गया है कि किस तरह से जो पैलेस्टीन है उसको यूनाइटेड नेशन का मेंबर बनना चाहिए। नेक्स्ट न्यूज़ के ऊपर हम लोग मूव करेंगे। लास्ट हमारी आज की न्यूज़ है, ये है basically scientist and a wish list for incoming government. तो इस आर्टिकल को आप कैसे पिक करोगे? देखिए, अगर हम लोग बात करते हैं तो हमारे यहाँ पे साइंस एंड टेक्नोलॉजी के ऊपर या साइंटिफिक रिसर्च के ऊपर स्पेसिफिक टाइम पे जब वो सरकार काफ़ी ज़्यादा पैसा खर्च कर रही है, सरकार के साथ साथ प्राइवेट प्लेयर्स जो है वो भी खर्चा करते हुए देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पे पूरे का पूरा एक बिल्डअप किया गया है कि जो सरकार आ रही है या जब साइंटिस्ट वोट कास्ट करेंगे तो वो सरकार से क्या क्या एक्सपेक्ट करे। तो आसान भाषा में जो इस टाइम पे साइंटिस्ट के द्वारा प्रॉब्लम फेस की जा रही है उस प्रॉब्लम का रेजोल्यूशन जो है उसका यहाँ पे जिक्र किया गया है, जहाँ पे उनको प्रॉपर फ्रीडम मिलनी चाहिए, पूरे का पूरा जो सिलेक्शन है वो मेरिट के ऊपर होना चाहिए, क्लियर, उनके पास पूरा अधिकार होना चाहिए, वो अपने लिए प्रॉपर टीम जो है वो रिक्रूट कर सके, वहाँ पे किसी तरह के इंटरफेरेंस ना हो, जहाँ पे वो घूमना चाहे वहाँ पे जा सके, किसी भी तरह की जो कॉन्फ्रेंसेज उनको अटेंड कर सके, ताकि उनको best of the international exposure जो है वो देखने को मिले। और जितना टोटल जीडीपी की परसेंटेज उसमें फोर परसेंट पैसा जो है वो साइंटिफिक रिसर्च के ऊपर जो है वो स्पेंड किया जाए और सरकार का जो खर्चा है वो अप्रॉक्सीमेटली जितना टोटल एक्सपेंडिचर हो रहा है उसका फिफ्टी परसेंट के आसपास रहे। तो बेसिकली साइंटिफिक रिसर्च के लिए गवर्नमेंट को क्या क्या किया करना चाहिए और क्या क्या स्टेप्स उठाए जा सकते हैं वो आप लोगों को जो है वो बेसिकली इस स्पेसिफिक आर्टिकल के अंदर जो है वो देखने को मिलेगा। क्लियर? तो ये था आज का हमारा न्यूज़पेपर। तो कल हम लोग, यानी कल तो संडे है, मंडे को हम लोग फिर मिलेंगे, संडे और मंडे की जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है उनके साथ। तो होपफुली ये वीडियो जो आप लोगों के लिए यूज़फुल साबित हो रहा होगा। तो इसी के साथ आज का जो वीडियो है उसको हम लोग ख़त्म करते हैं। कल हम लोग, परसों हम लोग फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।